नमस्कार, ओम शांति। बातें हमारे काम की मैं आपका स्वागत करती हूँ। पिछली कड़ी में हमने जान जानने की कोशिश की थी कि जीवन क्या है और खुशी हमारे जीवन में कैसे आए, संतुष्ट हम कैसे रहें, ये हमें बताया था जैमिनी जी ने। जैमिनी जी का कुछ अनुभव ऐसा भी है कि वो एक हमारी मुख्य प्रशासिका जी थी, दादी जी, दादी जानकी जी, वो उनके अंग संग रहे। उनका अनुभव क्या है उस जीवन में, जो हाल ही में उन्होंने 27 मार्च 2020 में अपने शरीर का त्याग किया था। उनके साथ अंग संग कैसा उनका अनुभव रहा, क्या उन्होंने जीवन में प्राप्ति की, कैसे वो आगे बढ़ी और उन्होंने उनसे सीखने के बाद और आगे बढ़ने की क्या प्रेरणा को आगे बढ़ा रही हैं, क्या प्रेरणा स्रोत उनके पास हैं, उनसे जानने की हम कोशिश करेंगे और हम भी अपने जीवन को आगे बढ़ाएंगे। आइए स्वागत करते हैं बातें हमारे काम की में जैमिनी जी का। जैमिनी जी, आपका हमारे इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you, thank you.
जी, हाल ही में आ, हमारे जो आ, मुख्य प्रशासिका थे दादी जानकी जी, आप उनके अंग संग रहे और उनके जीवन की बहुत सारी शैली है, जितना भी हम निकालें निकलता ही जाएगा, कम नहीं होगा। उनके साथ अंग संग रहे और बहुत सारी शिक्षाएं आपने प्राप्त की, बहुत सारे अनुभव आपने लिए। आप हमें बताएंगे आपने क्या अनुभव लिया है जो हमारे दर्शक भी उससे प्रेरित हुए?
दादी जी से मैंने ये प्राप्ति की है कि अगर हमको मनुष्य जीवन जीना है तो हमारा जीवन कैसे होना चाहिए। तो दादी से मैंने बहुत बातें सीखी है अपने लाइफ में, बहुत वैल्यूज सीखी है। दादी बहुत गुणवान थी। जैसे कहा गया है दादी जी के लिए कि वो गुणों का दान करने वाली है, मतलब कि अगर जिसमें गुण नहीं है तो वो गुण भर देगी।
अच्छा।
उनकी ये विशेषता थी, कोई भी उनके सामने आते थे तो उनको उनका गुण और विशेषता दिखाई देती थी, उस अनुसार उनको सेवा में लगाते थे, ईश्वरीय सेवा में। तो दादी ने जब दादी जब मैं मुझे पहली बार मिली तो दादी ने मुझे अपने पास ही रखा
अच्छा।
और साथ साथ मुझे सब कुछ सिखाया। दादी में बहुत धीरज थी और मैंने भी धीरज दादी जी से ही सीखा, क्योंकि मैं बहुत अधीर्य थी। मुझे सब कुछ बहुत फास्ट फास्ट करना था और क्विक क्विक करना था, क्विक क्विक बोलना, क्विक क्विक चलना, सब कुछ क्विक।
जी।
तो दादी ने ये सब मेरा नोट करके मुझे ये सिखाया कि लाइफ में धीरज एक गुण है।
तो धीरज से सब कुछ करने से बहुत अच्छी तरह से होता है और उसमें आपको बहुत आनंद आएगा। ये भी मैंने एक्सपीरियंस किया।
जी।
दादी ने मुझे एक्यूरेट, अलर्ट, एक्टिव ये रहने से प्राप्ति क्या होती है?
जी।
जो भी कार्य दिया जाए उसमें हमेशा एवर रेडी रहना है। कोई नींद से भी आपको जगा के बोले ना ये कार्य करना है, तो हमने कभी भी ना नहीं कहा। एग्जाम्पल, दादी जी ने मुझे कहा कि अगर आपको सेंटर में मेरे साथ रहना है तो आपको ड्राइविंग सीखना पड़ेगा।
आपने वो भी सीखा।
मुझे एक्चुअली ड्राइविंग का बहुत डर लगता था क्योंकि वहाँ रूल्स एंड रेगुलेशंस बहुत है।
अच्छा।
परंतु दादी ने कहा है और दादी ने मेरे लिए सब प्रबंध किया था, कार भी, ड्राइवर भी, और मुझे ड्राइविंग का टाइम भी दादी मेरे लिए मुकर्रर करके रखा था। सब कुछ टाइम टेबल मेरा ऑर्गेनाइज किया दादी ने और ड्राइविंग भी मैंने सीखा। और दादी ने मेरे को रियली इतना सेवा दिया ड्राइविंग की कि आज मैं लंदन की हर स्ट्रीट को जानती हूँ।
वाह।
कोई मुझे कहा यहाँ जाना है तो मैं ए टू जेड, उन दिनों में ए टू जेड हमारे पास था, परंतु अभी तो नेविगेटर है। तो कहाँ पर भी जाना है तो मेन रोड सब पता है, परंतु जब हम नज़दीक आते तभी मैं नेविगेटर लगाती हूँ। तो ऐसे दादी ने, आप समझ सकते हैं कि स्थूल में भी दादी ने मुझे बहुत कुछ सिखाया और आध्यात्मिक जीवन में भी दादी ने मुझे बहुत तैयार किया।
हम्म। हम्म।
मैं बहुत अलर्ट हूँ, बहुत एक्यूरेट हूँ और हर कार्य के लिए मैं एवर रेडी हूँ। कभी मैं ये नहीं कहती मैं नहीं कर सकती हूँ। मैंने घर का काम सब कुछ सीखा, पहले मुझे कुछ नहीं आता था। सेंटर में दादी ने मुझे सब कुछ सिखाया और साथ-साथ मैंने ये भी सीखा कि कैसे लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं। तो आज मैं पब्लिक रिलेशन में मैं कहूँगी कि दादी के कारण ही एक मेरे में स्किल्स आ गई है। ये भी स्किल मैंने लर्न किया क्योंकि दादी ने हमको बहुत एंकरेजमेंट दिया। मैं बहुत शाई थी, मैं दादी से बहुत बात करती थी पर मैं किसी और से नहीं बात करती थी, मुझे पता नहीं कैसे उनसे इंटरेक्ट होना है। तो दादी ने मुझे ये भी सिखाया कि कैसे अपने और भाई बहनों के साथ भी बातचीत करना है। मैं बहुत शांत थी।
और मुझे मेडिटेशन बहुत अच्छा लगता था। पर दादी ने मुझे सिखाया कैसे सबके साथ मिल कर के सब कुछ करना और मिलनसार बन के रहना। आप समझ सकते, मैं ऑपोजिट थी, मुझे अकेला अपना ही कंपनी अच्छा लगता था और कुछ न मैं करूँ औरों के साथ, न करूँ अपने साथ, अपने आप ही में एक कोने में जो भी मेरे को सेवा मिलती थी मैं वो उसमें ही खुश रहती थी। और परमात्मा की याद में मुझे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था, तो इसलिए मैं बातचीत भी कम करती थी, ज़रूरी है वही बात करती थी। तो दादी ने मिलनसार सबके साथ कैसे बन के रहना वो दादी ने सिखाया।
आप दादी के अंग संग कितना समय रहे? मतलब एक सेपरेट एक अंग संग होता नहीं, परमानेंट चौबीस घंटे ऐसा कुछ था आपका?
ऐसे में दादी के साथ अंग संग दस साल, पर उसके बाद भी फिर हमारा पूरा सेटअप चेंज हो गया और सेवा के कारण दादी ने मेरे को हमारा जो ग्लोबल कोऑपरेशन हाउस है उसके बाजू में घर है, वहाँ पर हमको दादी ने सेट किया। तो दादी से हम कोई भी घड़ी दूर नहीं रहे। हर रोज़ सुबह दादी ग्लोबल हाउस में आती थी, दोपहर साढ़े तीन बजे तक रहती थी, मैं दादी के साथ ही साथ होती थी। और मेरा जो सेवा का दादी ने मुझे पार्ट था वो था, समझो मैं ट्रांसलेशन भी करती थी दादी के लिए, हिंदी टू इंग्लिश या इंग्लिश टू हिंदी। कई भाई बहन दादी से मिलते थे, हमारे हमारे जो इंडियंस है वो भी हिंदी नहीं जानते थे, तो उनके लिए भी ट्रांसलेशन करना। पर दादी ने एक्चुअली हम सबको जो भी हिंदी समझने वाले भाई बहन हैं सबको दादी ने इंकरेज किया हिंदी क्लास में बैठने का। हमारे पास हिंदी, इंग्लिश और तमिल तीन लैंग्वेज क्लासेस होते हैं, तो हिंदी क्लास में सबको बैठने का दादी ने हमको सिखाया। बहुत सारे भाई बहन हैं हमारे वहाँ के, कुमार भी है, कुमारियाँ भी है, जिनको हिंदी नहीं आता है, सबको दादी ने इंकरेज करके सबको सिखाया। तो मैं ये आपको बताने जा रही हूँ क्योंकि दादी के अंदर इतनी ब्रॉड विजन थी कि हम लोग अगर हिंदी सीख जाएंगे तो इंग्लिश तो आता तो है सबको, परंतु हिंदी भाषा में अपने लोगों को हिंदी में ये ज्ञान की चर्चा कर सकते हैं, डिस्कशन कर सकते हैं। आज ऐसा ही माहौल बन गया कि सब हमारे भाई बहन हिंदी में अच्छा हाँ, भाषण भी करते हैं और लेन देन भी करते हैं, रूह रूहान भी आपस में हिंदी में करते हैं। हम लोगों का हिंदी जो है वो फ्लुएंट होता जा रहा है। तो ये दादी को मैं क्रेडिट दूंगी कि सबको दादी ने घड़ी घड़ी अंडरलाइन किया।
जी ज़रूर।
तो मुझे पर्सनली दादी के संग से बहुत प्राप्तियाँ हुई हैं। एक तो ये कि भगवान के नज़दीक आने के लिए कौन से गुण आप में होने चाहिए, उसका मतलब कि मेरे जो अवगुण है उसका मुझे छोड़ना पड़ेगा।
हम्म,
तो अवगुणों को भी देखना और जानना और उसको निकालना, वो भी दादी ने हमको सिखाया।
हम्म,
वो ज़रूरी है, क्योंकि अगर मेरे में गुण ही गुण है परंतु एक अवगुण है तो वो सब गुणों को ढक देगा।
ढक देता है जी ज़रूर।
तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि जीवन में, जैसे हम जीवन की बात करते तो जीवन में आगे बढ़ने के लिए हमको साथ-साथ अवगुणों को भी निकालना है, गुण तो भरते ही जाना है, औरों के गुण भी देखना है, अवगुण औरों के नहीं देखना है, उसके ऊपर भी चर्चा नहीं करनी है। ये सब बातें जो हैं हमारे जीवन को जैसे एक प्रफुल्लित बनाती है और, और खुशी लाती है जीवन में।
हम्म।
अगर किसी का भी अवगुण हम अभी डिस्कशन करेंगे तो हमारा जो हमारी अंदर की जो पॉजिटिव एनर्जी है वो ख़त्म हो जाती है। तो ये भी दादी ने हमको एक्चुअली अच्छा लेसन हमने सीखा है दादी के जीवन से।
कोई ऐसी बात दादी की खास विशेष जो आपको लगती है कि मैं अभी मिस कर रही हूँ?
मैं दादी की, हम चिट-चैट बहुत करते थे दादी के साथ, वो मैं बहुत मिस करती हूँ।
जी।
परंतु खैर स्पिरिचुअल मार्ग में तो हम ये भी सीखते हैं ना कि दादी जी फिज़िकल बॉडी जो थी उनकी, ये भौतिक क्या बोलते बॉडी, स्पिरिचुअल बॉडी, आध्यात्मिक शक्ति के आधार से हम अपने मन के संकल्पों को, विचारों को उनके साथ भी जोड़ सकते हैं।
जी। हम्म,
सटल बॉडी में जहाँ पर भी वो आत्मा गई है, जिस शरीर में भी गई है, परंतु उनका जो सटल फॉर्म जो हम कहते हैं एंजेलिक फॉर्म, वो एंजेलिक फॉर्म के साथ तो हम रूप के साथ हम कनेक्ट कर सकते हैं, बातचीत भी कर सकते हैं। वो गहराई की बात है। तो हमारे दिल में कोई भी बात आती है तो हम देखते हैं कि हर रोज़ का जो हमारा स्टडी क्लास है, मुरली क्लास जो होता है, उसमें कई प्रश्नों का उत्तर आता है।
जी।
तो वो मेरे मन के अंदर एक्चुअली प्रश्न है, पर वो प्रश्न का उत्तर मुरली में भी आता है।
हम्म,
और कभी-कभी कोई चर्चा करते हैं ज्ञान पर तो उसमें भी मेरा उत्तर मुझे मिल जाता है।
दादी की प्यार पालना आपके साथ कैसी रही?
दादी की प्यार पालना तो बहुत हमारे लिए रही, जो मैंने एक्चुअली मैं ये भी आपको बताऊंगी कि लॉकडाउन में दादी जी ने शरीर छोड़ा ट्वेंटी सेवेंथ मार्च, तो हमको बहुत बहुत रियलाइजेशन भी हुआ और दादी ने बहुत प्यार का अनुभव भी हमको कराया। लॉकडाउन में दादी ने शरीर छोड़ा, वो सूक्ष्म स्वरूप में हमने बहुत प्यार का अनुभव किया। तो मेरी प्यार की पालना का अनुभव मुझे ये है कि शुरू शुरू में जब मैं नई थी, मैं दादी के साथ रहती थी, मैं बैंक में काम भी करती थी और कॉलेज तब तक मैंने छोड़ दिया था। तो मेरा दिन शुरू होता है साढ़े तीन से ग्यारह बजे तक रात को।
अच्छा।
बीच में हम नैप नहीं लेते हैं, माना आराम नहीं करते हैं आफ्टरनून में, क्योंकि हम बाहर हैं,
हम्म।
ऑफिस में होते हैं।
जी, जी।
तो हमारा ड्यूटी था, क्योंकि मैं एक ही थी दादी के पास, तो साढ़े तीन बजे हमको दरवाज़ा खोलना है सेंटर का।
अच्छा।
सब भाई बहन आते थे योग के लिए। कई बार हमारे भाई लोग साढ़े तीन पौने चार बाहर खड़े रहते थे। तो कभी मुझे लगता था मैं जल्दी जाके खोल दूँ दरवाज़ा, तो एक बारी मेरी आँख न, नहीं खुली।
नहीं खुली।
तो दादी जो है कमरे से उठ करके पैसेज में खड़ी थी, मेरा कमरा यहाँ था। दादी ने मेरे को दृष्टि दिया और दादी के वाइब्रेशन ही मेरे को उठा देते थे। कभी कभी दादी ने आकर के अपना हाथ मेरे सिर पर रखा। जैसे दादी वहाँ खड़ी रही, हाथ सिर पर रखा, एकदम ऐसे लगता है जैसे कोई एंजल। तो दादी की इतना प्यार से कभी दादी ने शब्द नहीं बोला, कभी ऐसे नहीं कहा कि आप टाइम पे नहीं उठे या आंख लग गई, कभी भी। एकदम प्यार, दादी और भी प्यार करती थी। तो उससे मेरे अंदर आता था कि नहीं, मुझे और एक्यूरेट बनना है और मुझे टाइम के पहले ही उठना है। ऐसे सो रियली ये दादी की प्यार की पालना जो है आप कह रहे हैं। और दूसरा दादी की प्यार की पालना ये है कि मैं दादी जी के साथ रहती थी, घर से मैं आई थी, तो एक बारी मैंने दादी को बोला, दादी मैं तो अपनी फैमिली को मिस कर रही हूँ, क्योंकि मेरे जैसी कोई बहनें नहीं थी वहाँ पर, सुदेश बहन थी, जयंती बहन और मैं। तो मैं दादी को कहती थी, मेरे दिल में जो आता था मैं दादी से बात करती थी।
हम्म।
तो दादी ने मुझे कहा ठीक है, आप सब कुमारियाँ जो हैं उनको फ़ोन करो और हर फ्राइडे को सबको इधर बुलाओ और सैटरडे यहाँ रह के फ्राइडे नाइट सैटरडे नाइट रह के संडे को सब अपने घर जा सकते हैं।
अच्छा।
तो हमने फैमिली दादी ने फैमिली नाइट शुरू किया मेरे कारण। तो सब कुमारियाँ करीबन फोर्टी कुमारीज हम थे, सब आते थे, बहुत अच्छा लगता था, एकदम महफिल हो जाती थी। दादी हम लोगों को बहुत बहलाती थी, अ, बहुत अच्छी गहरी गहरी ज्ञान की बातें दादी हमारे से करती थी, बहुत अच्छा लगता था। उसमें से सारी बहुत सारी कुमारियाँ फिर निकल आई और आज बहुत सारी कुमारियाँ सेवा में हैं। तो ये मेरा अनुभव दादी के साथ प्यार का, कि दादी हमारी बात को सुनती थी और उसके ऊपर एक्शन भी लेती थी। दादी ने ऐसे अनसुना अनसुना कभी नहीं किया, हमने जो भी दादी को बोला।
कभी ऐसा हुआ है कि आपने आपसे कुछ मतलब गलती से कुछ ऐसी मिस्टेक गलती हो जाती है और आपको लगता है नहीं अब क्या होगा, दादी मुझे कुछ ऐसा कहेंगी, या कभी कोई नुकसान हो जाता है, उस समय क्या लगता है कि दादी क्या बोलेगी अब?
एक्चुअली हमने ये नोट किया है कि हमारा दादी के साथ ओपन रिलेशनशिप था, तो मोस्टली मैंने दादी को सब कुछ अपने बारे में बताया है, अच्छाई और बुराई जो भी मेरे से होता था। तो कभी-कभी क्या है, दादी बहुत एक्यूरेट टीचर थी और शुरू-शुरू में दादी बहुत स्ट्रिक्ट थी और हम बहुत व्यस्त रहते थे सेवा में। कभी भी हम सोचते नहीं थे खाने का पीने का टाइम टेबल हमारा बिल्कुल नहीं था। तो दो बातें दादी ने मुझे एक बार बोला, आप मुझे एक वीक का टाइम टेबल दो बना के, कि मैंने मुरली के बाद समझो क्लास के बाद वॉक किया है, फिर मैंने नाश्ता किया है, फिर मैंने लंच किया है, मैंने डिनर किया है। मैंने एक वीक का कभी दादी को नहीं दिया आज दिन तक। मेरा अभी तो ठीक है, मैंने पुरुषार्थ करके अपना टाइम टेबल बनाया है, परंतु बहुत मैं काम अपने कारोबार में व्यस्त रहती थी। तो दादी ने मुझे कई बार बोला है, बिजी माना लेजी। इस पर भी मैंने बहुत गहराई से सोचा, दादी राइट है, लेजी माना बुद्धि जो है, अगर मेरी परमात्मा की याद के लिए मैं कहूँ मेरे पास टाइम नहीं, तो वो लेजी है, माना I am, मैंने कुछ मिस किया।
मैं वही सोच रही थी, बिजी माना लेजी, ऐसे आ, कैसे इंसान जो बिजी होता है वो तो लेजी हो ही नहीं सकता है। पर अब समझ में आया कि भगवान को याद
मेंटली माना अपना जो मेंटल स्टेट ऑफ माइंड, माना मेरा माइंड जो है और कारोबार में व्यस्त है, पर माइंड को मैं परमात्मा में लगा के परमात्मा को याद करूँ, उससे मुझे ज़्यादा प्राप्ति होती है। ये मैंने न समझ करके जो कार्य करना है उसमें मैं व्यस्त रही। तो इसके लिए दादी ने मुझे बहुत बार कहा है, कि आप बहुत काम में फोकस कर रही हो, परंतु याद में आपका ध्यान जो है कम हो गया है। दादी ने बिठा करके भी मुझे बोला है, मैंने पुरुषार्थ किया, एक वीक चला, दूसरा वीक चला, फिर ट्रैक से बाहर चले जाते हैं, क्योंकि हमेशा रहता है ये काम है, इस तारीख को, ये डेट को, एक्सपायरी डेट इस ये डेट तक पूरी करना है।
हम्म।
तो डेट कॉन्शियस बन गए थे। तो मैंने ये सब रियलाइज़ किया और दादी को हम बताते थे, दादी हमको करेक्शंस देती थी। फिर दादी हेल्प भी देती थी, चलो ये काम है, आपसे सब कुछ नहीं होता है, आपको कोई और मददगार मिले। माना दादी फिर हेल्पर्स देते थे हमको। अगर मैं दादी को नहीं बताती थी तो सब कुछ मैं ही करती थी। अकाउंट्स भी मुझे ही करना है, प्रोडक्शन का काम भी मुझे ही करना है, प्रूफ रीडिंग भी मुझे ही करना है, माना टू मच है। फ़ोन भी मुझे आंसर करना है, ये सब मैं नहीं कर सकती हूँ। हम दादी के साथ बैठ के पूरा टाइम टेबल बनाया कि मैं क्या कर सकती हूँ जो और नहीं कर सकते, वो मेरे को करना है। फिर ऐसे करके दादी ने शॉर्ट लिस्ट कर लिया कि आपको ये करना, ये नहीं करना है। दादी ने बोला ये काम नहीं करना है, तो दादी ने कहा नहीं करना है तो आज दिन तक वो काम नहीं करना है, किसी और से करवाना है। तो ऐसे हमारे को क्लैरिटी हो गई कि नहीं तो पहले हम सब कुछ हम ही करते थे।
कभी ऐसा फील हुआ कि दादी मतलब जैसे हम तीन चार लोग बैठे हैं, उसको बोला है, मुझे नहीं बोला है, दादी की मैं अंग संग रहती हूँ, मुझे क्यों नहीं बोला, ऐसा कभी हुआ?
मेरे को कभी ये फीलिंग नहीं आया, क्योंकि शुरू शुरू में हम दादी जी के क्लासेस में मैं जब आती थी ना, जब मैं स्टूडेंट थी, तो दादी ने बहुत समय तक जेलसी पर, केयरलेसनेस पर, लेजीनेस पर क्लासेस कराए। तो हमको तो बहुत इंटरेस्ट था सेल्फ डेवलपमेंट के लिए, तो इसलिए हमने तो अपने को अपने से बात करके हमने नक्की किया था कि हमको कभी भी जेलस नहीं होना है, हम खुश रहना है, संतुष्ट रहना है, जो भी हमको मिलता है हम खुश हैं। तो हमारे सामने बहुत सारी कुमारियाँ आई और हाँ वो मेरे से आगे जाए, मैं उनको अपनी सेवा दे देती थी, पर मैं खुश रहती थी, मुझे और ज़्यादा ही मिलता था। आज दिन तक ऐसे ही होता है, जो मुझे मिलता है तो मैं कई बार दादी मुझे कहती है देखो फलानी आपसे जेलस जेलस है, आप ध्यान रखना। दादी मेरा ध्यान भी खिंचवाते थे, पर मुझे कभी भी आज दिन तक ये नहीं लगता है, भले वो मेरे पास भी आएगी आएगी उसको कुछ भी, तो सब हम दिल खोल के उनको देते हैं या करते हैं उनके लिए। तो ये दादी देखती भी थी कि क्या हो रहा है बैकग्राउंड में, सब उनको पता था, पर हम कभी दादी से छिपाते नहीं थे ऐसे। समझो मेरा क्लास मिस हो गया सुबह का, क्योंकि हमारे सबकी सीट है ना बुक थी, तो दाद मैं नहीं थी तो दादी मेरे को याद करेगी, जेमिनी कहाँ है, तो सारी क्लास भरी हुई, सब इधर उधर देखेंगे।
अच्छा।
कहाँ है? सो कई लोग मेरे को फ़ोन करके बोलते हैं दादी ने आपको याद किया, आप कहाँ पर थी? तो कहने का मतलब कि हम दादी को फिर बोला, दादी कहती है क्यों आज क्लास में नहीं है? मैं कहा दादी मेरे को हेडेक था। तो दादी कहती है अगर हेडेक है ना तो एक पेन किलर ले लेना है, क्लास नहीं मिस करना है। क्लास क्यों मिस करते, बहुत मिस हो गया, फिर वो रिपीट तो नहीं होगा ना। कहते फिर वो हमने सीख लिया। ऐसे होता है ना, छोटे होते हैं, माना छोटे is not छोटे बट स्टिल लगता है ना क्यों मेरे से मिस हो जाए, मेरे से मिस हो गया। फिर मैं दादी को कहती हूँ अच्छा दादी आप मुझे सार सुना दो ना। दादी फिर सार सुनाती है। ये दादी की प्यार की पालना। अगर
आपने विशेष बात क्या देखी, जैसे किसी बड़े व्यक्ति से दादी मिल रहे हैं, एग्जाम्पल किसी कोई भी ऐसा बड़ा व्यक्ति है, उस समय दादी का क्या रूह रिहान था, क्या बातचीत होती थी बड़े व्यक्ति से कि हाँ मुझे ये सीखना है ताकि मैं आगे चलकर भी ऐसे कर सकूँ।
दादी तो बड़े लोगों को मिले या किसी को भी मिलती थी, दादी वो दादी। दादी हमेशा उनका ध्यान रहता था कि मैं कैसे इनको भगवान का परिचय दे के उनको भगवान के नज़दीक लाऊं। कभी भी दादी ने ये नहीं सोचा कि वो मेरे नज़दीक आवे, कभी भी नहीं। और दादी उनका फॉलो अप करती थी। फिर मिलने के बाद फिर दादी कहती थी कि अभी आप इनकी पीठ करो, तो मैं उनकी पीठ करती थी। तो ये मैंने दादी से सीखा, फॉलो अप, पीठ करना, I learn from दादी, माना फॉलो करना। तो फॉलो अप करना हमने दादी से सीखा कि कैसे हमको उनका ध्यान भी रखना है और साथ साथ उनको हमको आगे भी बढ़ाना है और वो हमारे साथ जुड़े हुए रहे, ये भी रखना है। तो कोई भी ऐसा फेस्टिवल्स है या ऐसा समय है उनको टोली भेजना है या उनको याद सौगात देनी है, मधुबन से आते कुछ ना कुछ चलता है, तो दादी का भी याद देना है। और दादी फिर दोबारा जब लंदन में आती थी तो हम उनको दादी से मिलाते थे, तो उनकी याद भी ताज़ी हो जाती थी, वो नज़दीक आते थे, फिर धीरे धीरे वो क्लास में आने लगते थे। तो दादी का ये होता था घरेलू फीलिंग, अपनापन की फीलिंग दे, एक ही मीटिंग में अपनेपन की फीलिंग।
बहुत बड़ी बात है कि कोई इतना अनुभव परमात्मा के आदमी खोया हुआ रहता है और वो इतने सारे संगठन में प्रेम पालना दे, ये बहुत एक एक को वो भी कितनी बड़ी बात है। और आप तो उनके साथ अंग संग नहीं, मतलब एक अंग संग से भी मतलब और जो शब्द हो सकता है वो मैं कहना चाहूँगी।
That's right.
आप हमारे इस कार्यक्रम में और आप दादी का इस तरह से अनुभव हमें सुनाते रहें, सुनाते रहें और आप अपना ज्ञान का खजाना हमें देते रहें। और मुझे उम्मीद है कि हमारे दर्शक भी ये ज्ञान का खजाना ले रहे होंगे। बातें हमारे काम की में आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, शुक्रिया।
मित्रों, आज आपने एक बहुत ही बड़ी बात अपने जीवन में ली होगी कि किस तरह से संगठन में रहते भी हमें एक दूसरे के प्रति प्रेम पूर्वक रहना है। अगली कड़ी में बातें हमारे काम की में फिर से आपके समक्ष हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।